नमस्कार, News Nation पर ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग देख रहे हैं आप। मैं आपके साथ अखिल गुप्ता। बुधवार को आईपीएल 2024 में एक बड़ा मुकाबला खेला जाएगा। ये मुकाबला होगा Rajasthan Royals versus Gujarat Titans के बीच, यानी कि आरआर का सामना होने वाला है जीटी से और ये मैच खेला जाएगा राजस्थान के होम ग्राउंड जयपुर के Sawai Mansingh Stadium में। तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं कि RR वर्सेस GT मैच में pitch report कैसी होगी, मैच के दौरान जयपुर का मौसम जयपुर के मौसम का हाल कैसा रहेगा, दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग इलेवन पर नजर डालेंगे, जीटी वर्सेस आरआर का हेड टू हेड रिकॉर्ड क्या कहता है, किस टीम का पलड़ा भारी है उसके बारे में बात करेंगे, मैच प्रेडिक्शन के बारे में बात करेंगे और सब कुछ आपको बताएंगे। इस मैच की छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी जानकारी आप तक शेयर करने वाले हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है News Nation को और News Nation स्पोर्ट्स को, तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि पूरे आईपीएल News Nation पर ओकीनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग यूं ही जारी रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं Rajasthan Royals versus Gujarat Titans match की pitch report. RR versus GT के बीच मुकाबला जयपुर के Sawai Mansingh Stadium में खेला जाएगा। जयपुर के एसएमएस स्टेडियम की पिच बल्लेबाजी के लिए काफ़ी अनुकूल रही है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में यहाँ बैटर्स का बोलबाला देखने को मिलता है। हालांकि गेंदबाजों को भी यहाँ थोड़ी बहुत मदद मिल सकती है, लेकिन बल्लेबाज हमेशा हावी रहेंगे। इस सीजन खेले गए अब तक तीनों मैच हाई स्कोरिंग रहे हैं और तीनों में राजस्थान ने जीत हासिल की है। तो pitch report के हिसाब से RR vs GT मैच में भी जमकर रनों की बारिश देखने को मिल सकती है। हाई स्कोरिंग मुकाबला देखा जाएगा। अभी तक जो तीन मुकाबले आईपीएल 2024 में Sawai Mansingh Stadium में खेले गए हैं, तीनों में ही 180 प्लस का स्कोर बना और ज़बरदस्त मुकाबला भी देखने को मिला। पिछली बार जब आरआर और आरसीबी का मैच खेला गया था तब आरआर ने टारगेट का पीछा करते हुए शानदार जीत हासिल की थी, बल्कि एक तरफा मुकाबले में आरसीबी को हराया था। यानी कि इस बार भी यहाँ पर एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा। हालांकि जो भी कप्तान टॉस जीतेगा, चाहे संजू सैमसन टॉस जीतें या फिर गुजरात के शुभमन गिल टॉस जीतें, वो हो सकता है कि शायद बल्लेबाजी करना पसंद करें, शुरुआत में बल्लेबाजी करना पसंद कर सकते हैं। बात अगर जयपुर के मौसम की करें, राजस्थान बनाम गुजरात मैच के दौरान जयपुर में बारिश की कोई संभावना नहीं है। दिन के समय तापमान 36 डिग्री तक रह सकता है, वहीं शाम के वक्त तापमान 26 डिग्री के आसपास रहेगा। हालांकि बुधवार को जयपुर में हल्के बादल जरूर छाए रहेंगे। यानी कि बुधवार के दिन 10 अप्रैल को जयपुर में बारिश की कोई भी संभावना नहीं है। लेकिन जैसा हमने अभी कुछ मिनट पहले ही कहा कि जयपुर में एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है, तो बारिश तो होगी। बारिश चौके छक्कों की होने वाली है, क्योंकि दोनों टीमों के पास पावर हिटर्स की भरमार है। यानी कि इस मुकाबले में ज़बरदस्त मज़ा आने वाला है। बात अगर हेड टू हेड रिकॉर्ड की करें, किस टीम का पलड़ा भारी नजर आता है, तो राजस्थान और गुजरात के बीच अब तक कुल पांच आईपीएल मैच खेले गए हैं। इस दौरान गुजरात टाइटंस का पलड़ा थोड़ा नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा हावी रहा, क्योंकि उन्होंने पाँच में से चार बार राजस्थान रॉयल्स को धूल चटाई है। केवल एक बार राजस्थान ने गुजरात को हराया था।
आईपीएल 2022 में तो इन दोनों टीमों के बीच तीन मैच खेले गए और तीनों में गुजरात ने जीत का स्वाद चखा। हालांकि 2023 में जब दो मैच खेले गए थे, एक मैच आरआर के हिस्से में आया और एक में गुजरात ने जीत हासिल की। वैसे आपको याद दिला दें कि आईपीएल 2022 में गुजरात टाइटंस ने राजस्थान रॉयल्स को हराकर ही ट्रॉफी पर कब्जा जमाया था और हेड टू हेड रिकॉर्ड में भी उनका पलड़ा भारी है। तो ऐसे में कहना गलत नहीं होगा कि इस मैच में भी गुजरात टाइटंस को जीत का फेवरेट कहा जा सकता है। बात अगर दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग इलेवन की करें तो सबसे पहले नजर डालते हैं गुजरात टाइटंस पर। गुजरात की टीम अपने पिछले लगातार दो मुकाबले हार चुकी है। अगर उनकी संभावित प्लेइंग इलेवन की बात करें, शुभमन गिल कप्तान, शरद बीआर की जगह पर रिद्धिमान साहा की वापसी हो सकती है बतौर विकेट कीपर, साई सुदर्शन, विजय शंकर की जगह पर अभिनव मनोहर को मौका मिल सकता है। उसके अलावा राहुल तेवतिया, राशिद खान, नूर अहमद, उमेश यादव, स्पेंसर जॉनसन की जगह अगर डेविड मिलर फिट रहे तो उनको प्लेइंग इलेवन का टिकट थमाया जा सकता है। दर्शन नालकंडे और मोहित शर्मा। बात अगर राजस्थान रॉयल्स की यानी कि मेज़बान टीम की संभावित प्लेइंग इलेवन की करें, यशस्वी जायसवाल, जॉस बटलर, संजू सैमसन कप्तान और wicketkeeper, Riyan Parag, Dhruv Jurel, Shimron Hetmyer, Ravichandran Ashwin, Trent Boult, Avesh Khan, Nandre Burger और युजवेंद्र चहल। यानी कि राजस्थान रॉयल्स की टीम तो शायद अपनी प्लेइंग इलेवन में कोई बदलाव नहीं करेगी, हालांकि उनका इंपैक्ट प्लेयर जरूर बदल सकता है, लेकिन गुजरात टाइटंस की टीम अपनी टीम में प्लेइंग इलेवन में कुछ बदलाव कर सकती है। शरद बीआर की जगह पर रिद्धिमान साहा प्लेइंग इलेवन में आ सकते हैं, जबकि विजय शंकर की जगह पर टीम अभिनव मनोहर पर दाव लगा सकती है। विजय शंकर ने अभी तक निराश किया है, न बल्ले से रन बना सके और न ही उनके खाते में कोई विकेट्स देखने को मिले, जबकि अभिनव मनोहर एक युवा खिलाड़ी हैं, टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर सकते हैं, वो ओपनिंग भी कर सकते हैं टीम, ऐसे में टीम उनको आजमा सकती है। बात अगर राजस्थान रॉयल्स की करें तो टीम इस समय कमाल की लय में है। टीम जीत के विजय रथ पर सवार है, चार मैच खेले हैं और चारों में जीत का स्वाद चखा है। चार में से तीन मैच राजस्थान ने अपने होम ग्राउंड यानी कि एसएमएस स्टेडियम Sawai Mansingh Stadium में जीते। खास बात यह रही कि हर एक मैच में टीम के लिए एक नया हीरो सामने निकल कर आया। शुरुआत में रियान पराग ने लगातार तीन मैचों में अपना दबदबा दिखाया, जबकि पिछले मैच में जब आरआर ने आरसीबी को एक तरफा मुकाबले में हराया था, तब जॉस बटलर की एक तूफानी शतकीय पारी देखने को मिली थी। टीम के लिए बड़ा चिंता का विषय था कि जॉस बटलर कब रन बनाएंगे, उनके बल्ले से हंड्रेड नहीं आ रही है, रन नहीं आ रहे हैं, लेकिन पिछले मैच में उन्होंने कमाल की वापसी की और सभी आलोचकों के मुंह पर ताला लगा दिया। हालांकि यशस्वी जायसवाल की फॉर्म टीम के लिए अभी भी चिंता का विषय बनी हुई है। जायसवाल को अगर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेलना है तो उनको अब रन बनाने पड़ेंगे। संजू सैमसन ने पिछले मैच में हाफ सेंचुरी लगाई थी और चार में से दो इनिंग में वो हाफ सेंचुरी लगा चुके हैं। रियान पराग लगातार अच्छा कर रहे हैं, हालांकि ध्रुव जुरेल और शिमरोन हेटमायर को अभी तक उतना बल्लेबाजी का मौका नहीं मिला है। गेंदबाजी में भी टीम की कोई कमी नजर नहीं आ रही है। हालांकि अश्विन ने चार में से केवल एक विकेट लिया है चार मैचों में, लेकिन यूजी चहल पर्पल कैप की रेस में बने हुए हैं। अब तक चार मुकाबलों में आठ विकेट ले चुके हैं। ट्रेंट बोल्ट के खाते में पांच विकेट आए हैं। आवेश खान ने डेथ ओवर्स में कमाल की गेंदबाजी की है, यानी कि राजस्थान रॉयल्स के ऊपर कोई परेशानी की बात नजर नहीं आती है। टीम ने शुरुआत के दो मैच पहले बल्लेबाजी करते हुए जीते और आखिरी के दो मैच टारगेट का पीछा करते हुए जीते।
हालांकि अगर गुजरात टाइटंस की बात करें तो टीम में परेशानियां ही परेशानियां नजर आ रही हैं। अभी भी लग रहा है कि टीम हार्दिक पांड्या का विकल्प नहीं ढूंढ पाई है और टीम में मोहम्मद शमी की कमी भी साफ तौर पर खल रही है। गुजरात ने पाँच मैच खेले हैं, तीन में टीम को हार मिली है और केवल दो में जीत नसीब हुई है। 2022-2023 में ये टीम फाइनल खेलने में सफल रही थी, लेकिन अगर इस बार अगर टीम को फाइनल खेलना है, फाइनल छोड़ दीजिए, अगर पहले टॉप फोर में भी जगह बनानी है तो एकजुट होकर परफॉर्मेंस करना पड़ेगा। टीम पिछले लगातार दो मुकाबले हार चुकी है। शुभमन गिल ने पंजाब किंग्स के खिलाफ चौथे मैच में नवासी रनों की पारी ज़रूर खेली थी, नाबाद नवासी किए थे, लेकिन उसके बाद अभी तक अगर चार इनिंग उनकी देखें तो वो फ्लॉप नजर आए। शुरुआत मिली लेकिन बड़ी पारी में उसको कन्वर्ट नहीं कर पाए। साई सुदर्शन अब तक पांच पारियों में हर बार उनके बल्ले से थर्टी प्लस की इनिंग देखने को मिली है, लेकिन वो भी शुरुआत मिलती है उसको हाफ सेंचुरी में तब्दील नहीं कर पा रहे हैं। राहुल तेवतिया ने आखिर के कुछ मैचेस में अच्छी बल्लेबाजी की है, लेकिन डेविड मिलर, केन विलियमसन की फॉर्म और रिद्धिमान साहा की फॉर्म इस टीम के लिए चिंता का बड़ा विषय बनी हुई है। बात अगर गेंदबाजी की करें तो राशिद खान ने पांच मैचों के मल पांच विकेट चटकाए, थोड़े महंगे भी साबित हुए। हालांकि मोहित शर्मा ने अच्छी गेंदबाजी की है, पर्पल कैप की लिस्ट में वो भी बने हुए हैं, सात विकेट ले चुके हैं। उमेश यादव ने छः विकेट जरूर लिए हैं पाँच मैचों में, लेकिन उनकी भी अच्छी खासी पिटाई देखने को मिली है। गुजरात टाइटंस को अगर जीत के ट्रैक पर वापस लौटना है, अगर अच्छा परफॉर्मेंस करना है, अगर मैच जीतना है तो राजस्थान के खिलाफ बल्लेबाजी, गेंदबाजी और खेल के तीनों फॉर्मेट फील्डिंग में भी अच्छा परफॉर्मेंस करना पड़ेगा। साथ ही शुभमन गिल को अपनी कप्तानी का जलवा दिखाना पड़ेगा। वैसे आपको क्या लगता है, राजस्थान विजय रथ पर सवार है, क्या वो टीम लगातार पांचवा मुकाबला जीतने में सफल रहेगी या फिर गुजरात टाइटंस राजस्थान रॉयल्स के विजय रथ को रोकेगी? कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।